दोस्तों, वाकई साउथ इंडस्ट्री Bollywood इंडस्ट्री से काफी ज्यादा अलग है। साउथ के स्टार्स के अंदर वो ईगो एटीट्यूड नहीं है जो Bollywood स्टार्स के अंदर है। इन दिनों साउथ फिल्म इंडस्ट्री से आने वाली फिल्म RRR को लेकर बहुत ज्यादा धूम मची हुई है। इस फिल्म के एक्टर Jr NTR और Ram Charan इस फिल्म का काफी जबरदस्त प्रमोशन कर रहे हैं, लेकिन अपनी इस आने वाली मूवी का प्रमोशन करने के लिए उन्होंने जिस जगह को चुना है उस पर हर भारतीय को नाज होगा। RRR के director S S Rajamouli Junior NTR और Ram Charan को लेकर गुजरात के यूनिटी ऑफ स्टैचू पर पहुंचे, जहां पर सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति लगी हुई है। आपको बता दें कि ये दुनिया की सबसे बड़ी मूर्ति है। सोचिए, इस सुंदर सी जगह पर अभी तक ना ही कोई फिल्म शूट हुई है, ना ही कोई सॉन्ग शूट हुआ है और ना ही इस जगह का जिक्र किसी फिल्म में किया गया है। लेकिन साउथ के सबसे बड़े डायरेक्टर राजमौली ने सबसे पहले कदम बढ़ाते हुए इस जगह के रास्ते पूरी फिल्म इंडस्ट्री के लिए खोल दिए हैं। राजमौली अपनी पूरी टीम और दोनों एक्टर्स को लेकर यहाँ पे पहुंचे और इस सुंदर सी जगह पर अपनी फिल्म का प्रमोशन किया। पूरी टीम ने इस जगह को देखा, समझा और इसके बारे में जाना। दोस्तों, हमारे Bollywood की सबसे बड़ी अफसोस की बात है कि यही वो चीजें हैं जो हमारे देश में होते हुए भी Bollywood नजरअंदाज कर देता है, लेकिन साउथ सिनेमा ऐसी चीजों पर नजर बनाए रखता है और उनको पकड़ लेता है। राजमौली का इस तरह से यूनिटी ऑफ स्टैचू पर प्रमोशन करने का तरीका सबसे अनोखा है। आपको बता दें कि एस एस राजमौली की RRR इसी हफ्ते रिलीज होने वाली है और इसके अंदर आपको अजय देवगन और आलिया भट्ट भी नजर आने वाले हैं। तो दोस्तों, कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोग इस मूवी के लिए कितना एक्साइटेड है। फिलहाल हमारे देश में एक ही मूवी का नाम चल रहा है, वो है द कश्मीर फाइल्स, लेकिन लोग कह रहे हैं कि ये एक मूवी हो सकती है जो द कश्मीर फाइल्स को टक्कर दे सकती है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में बताइए।